आज हम बनाएंगे बालूशाही मिठाई। ये अंदर से बहुत ज़्यादा रसभरा तैयार होगा और बहुत ज़्यादा खस्ता बनकर तैयार होता है। कई बार ये अंदर से तो खस्ता होता है लेकिन ऊपर से हार्ड हो जाता है और कई बार ऐसा होता है कि चाशनी अंदर तक नहीं जाता है। चलिए देख लेते हैं परफेक्ट बालूशाही मिठाई कैसे बनती है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with APS में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने मैदा लिया है, इसे हमने अच्छे तरीके से छान लिया है और इसे एक कप से हमने डेढ़ कप लिया है। ये आटे का डब्बा में कप आता है, इसी से हमने डेढ़ कप लिया है। आप मेज़रमेंट कप से डेढ़ कप ले सकते हैं, अगर वो भी नहीं है तो घर में जो नॉर्मल कटोरी होती है छोटी वाली, उससे डेढ़ कटोरी आप ले लीजिए, क्योंकि जो छोटी कटोरी होती है वो मेज़रमेंट कप के बराबर होता है। अब इसमें शामिल करेंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं करना है, बेकिंग पाउडर का करना है, जिसे हम केक बनाने में इस्तेमाल करते हैं। इसे आधी छोटी चम्मच लेना है और साथ ही साथ इसमें हम शामिल करेंगे दो चुटकी नमक, जो मिठाई को और भी ज़्यादा टेस्टी बना देता है। अब इसे खस्ता बनाने के लिए इसमें डालेंगे देसी घी या फिर डालडा। रिफाइंड तेल का इस्तेमाल नहीं करना है और इसे लेना है एक चौथाई कटोरी। एक चौथाई कटोरी जमी हुई घी लेना है। डालने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर इसे हम रिफाइंड तेल से बनाते हैं तो ये खस्ता नहीं होता है, हार्ड हो जाता है और चाशनी भी अंदर तक नहीं जाता है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हो। तो अब इसे हम गूंध लेंगे। नॉर्मल पानी से थोड़ा-थोड़ा डालने के बाद इसे गूंध लेना है। जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उस तरीके से नहीं गूंदना है, बस आटा को एक दूसरे से जोड़ लेना है। जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में कि हाथ से हमने चारों तरफ से हिलाते हुए जोड़ लिया आटा को, और इसे बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं करना है। जब आटा सख्त लगेगा तभी हमारा बालूशाही मिठाई खस्ता तैयार होगा। गीला अगर हो गया तो ये खस्ता बिल्कुल नहीं बन पाएगा। इसे ढककर साइड में रख देते हैं, तब तक चाशनी तैयार कर लेते हैं। आधी कटोरी हमने यहाँ पर चीनी ले लिया है और आधी कटोरी पानी लेना है, दोनों बिल्कुल बराबर लेना है। चीनी डिज़ोल्व होने तक इसे हम चलाते रहेंगे ताकि चीनी बॉटम में लगे नहीं। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। एक उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पर चलाएंगे। तो आप देख सकते हैं चीनी बहुत अच्छे से डिज़ोल्व हो चुकी है और इसकी भी चाशनी हम चिपचिपी तैयार करेंगे, तार वाली चाशनी नहीं तैयार करना है। ये तैयार हो गई है। इस पॉइंट पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और आटा भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। इसे तीन से चार बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके ऊपर और भी ज़्यादा लेयर आ जाए। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में, इसी तरीके से आपको भी मिक्स करना है, इसे गूंधना नहीं है। अब जितना आपको बालूशाही का शेप चाहिए उतना आपको आटा लेना है और इस तरीके से हथेली से दबाते हुए पहले टाइट कर लेना है। अगर इसकी लोई को मुट्ठी से दबाते हुए नहीं बनाएंगे तो तेल में जाते ही बिल्कुल फैल जाएगा। तो पहले मुट्ठी से बनाना है, फिर दोनों हथेलियों से इसे गोल कर लेना है। अब इसे दोनों उंगलियों के बीच में रखने के बाद अच्छे से सेट कर लेना है। उसके बाद आपको इसमें होल करना है ताकि ये फैलेगा भी नहीं और इसके अंदर जो क्रैक आया है वो भी अच्छे से रहेगा। तो ये देखिए, आर पार करना है होल को, ये नहीं कि सिर्फ ऊपर हो और नीचे नहीं। तो दूसरा भी इसी तरीके से तैयार कर लेना है, आप देख सकते हो। ये जो क्रैक होता है इसी वजह से हमारी जो चाशनी होती है ना वो अंदर तक जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से दूसरा भी हमने सेट कर लिया है। तो सभी को हमने यहाँ पर बना लिया है, आप देख सकते हैं। अगर इसी मेज़रमेंट के साथ आप इसे बनाते हैं तो बिल्कुल हलवाई के जैसा बालूशाही मिठाई तैयार होगी। इसे हम डालडा या घी में फ्राई करते हैं तभी जाकर ये खस्ता होता है। तो यहाँ पर हमने डालडा को गर्म कर लिया है। इसे बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, हल्का गर्म करना है। आप देख सकते हैं कि हमने इसमें डाला है तो बिल्कुल छोटा-छोटा बबल्स आ रहा है। तो इसी तरीके से आपको भी तेल गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा तो ये अंदर तक पक नहीं पाएगा। और हल्का सा चम्मच से हम हिला लेंगे, सेंटर में कर लेंगे। डालने के बाद इसे ज़्यादा चलाना नहीं होता है। अब इस पॉइंट पर मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। तो बीच-बीच में आपको चलाना भी है ताकि इसके ऊपर कलर अच्छा आए। हलवाई लोग भी इसे फ्राई करने के लिए डालडा का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम तेल में इसे फ्राई करेंगे तो वो हार्ड हो जाएगा और अंदर तक चाशनी भी नहीं जाएगी और खस्ता भी नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो गया है। तो इस पॉइंट पर थोड़ा सा फ्लेम को आपको तेज़ कर देना है, लेकिन हाई फ्लेम पर आपको इसे फ्राई नहीं करना है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर कलर बहुत प्यारा आ गया है। इस पॉइंट पर आपको निकाल लेना है। तो छन्नी से यहाँ पर जितना है सभी को एक बार में निकाल लेना है, क्योंकि फिर अगर एक दो रह जाता है तो उसके ऊपर कलर ज़्यादा आ जाएगा। और गरम ही गरम चाशनी में आपको डालना है। अगर ठंडी चाशनी में हम डालेंगे तो अंदर तक चाशनी नहीं जाएगी। अब इस पॉइंट पर सभी को उलट पलट कर लेंगे और 10 से 12 मिनट के लिए चाशनी में ही आपको छोड़ देना है। उसके बाद सारी चाशनी अंदर तक चली जाती है। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। कभी ऐसा होता है कि ऊपर का हार्ड रह जाता है, सॉफ्ट नहीं होता है और चाशनी भी ठंडी पड़ जाती है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि जितने भी बालूशाही है चाशनी के साथ एक बार गर्म कर लीजिए और 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, तो बहुत अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाता है और काफ़ी रस भरा तैयार होता है। आप देख सकते हैं कि चाशनी अंदर तक चला गया है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिए। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। खस्ता रसभरा बालूशाही मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।